नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूं सुर्यवंशी एकेडमी पर। दोस्तों, आ, हम चर्चा शुरू करें उससे पहले मैं एक प्रश्न पूछना चाहूँगा आपसे। प्रश्न यह है कि मान लीजिए कि आप किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र कर रहे हैं और आप किसी प्रकार की बीमारी से ग्रसित हैं। मान लीजिए जैसे अभी कोरोना वायरस चल रहा है और आप किसी प्रकार की ऐसी गंभीर बीमारी से ग्रसित हो गए हैं, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, तो क्या आपके ऊपर या आपने किसी और व्यक्ति को संक्रमित कर दिया और इस प्रकार से बहुत सारे लोग अगर आपके द्वारा संक्रमित हो जाते हैं तो क्या आपके द्वारा किया गया यह कृत्य किसी प्रकार सा गैर कानूनी है? और दूसरा प्रश्न ये है इसी के साथ कि अगर आप किसी को संक्रमित कर देते हैं, अगर आपको कोई संक्रामक रोग है और गंभीर खतरनाक संक्रामक रोग है और आपने उसको संक्रमण फैला दिया है, तो क्या आप दोषी हैं? अगर आप दोषी हैं तो क्या आपके ऊपर न्यायालय में किसी प्रकार का वाद संस्थापित किया जा सकता है? अगर किया जा सकता है तो किन धाराओं में आपके ऊपर वाद संस्थापित किया जा सकता है और किन परिस्थितियों में आप स्वयं का बचाव कर सकते हैं? तो आइए शुरू करते हैं आज की चर्चा और जानते हैं इस प्रकार के मामलों के बारे में। भारतीय दंड संहिता 1860 का अध्याय 14, इसका टाइटल है लोक स्वास्थ्य, क्षेम, सुविधा, शिष्टता और सदाचार पर प्रभाव डालने वाले अपराधों के विषय में। ये जो अध्याय है ये विभिन्न प्रकार के लोक अपदूषण, पब्लिक न्यूसेंस के नाम से एक सामान्य शीर्षक के अंतर्गत रखा जा सकता है और इस अध्याय में धारा 268 से लेकर 294 तक कुल 27 धाराएं हैं और इन धाराओं में 268 में जैसे लोक न्यूसेंस को परिभाषित किया गया है और इसके पश्चातवर्ती बहुत सारी धाराओं में लोक जो अपना अपदूषण है जिसको पब्लिक न्यूसेंस कहते हैं, इसके विशिष्ट प्रकारों की विवेचना भी की गई है। और इसमें इस चैप्टर में कई प्रकार के लोक अपदूषण जिसको न्यूसेंस कहते हैं इसका उल्लेख किया गया है। जैसे <clears throat> आज हम बात करने वाले हैं फर्स्ट टाइप का जो पब्लिक न्यूसेंस होता है, क्योंकि वर्तमान में ये बहुत ही रिलेवेंट है और लोगों को जानना भी चाहिए कि अनजाने तरीकों में वो किस प्रकार के अपराध करते आ रहे हैं, क्योंकि किसी को अपने अधिकार पता नहीं है तो उनके अधिकारों का हनन भी हो जाता है, तो उन्हें इस बात का ज्ञान नहीं होता कि हमारे अधिकारों का हनन हो गया। जैसे आप किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट से सफ़र कर रहे हैं और आपके सामने आपका जो सहयात्री है वो किसी गंभीर बीमारी से ग्रसित है। चलिए ठीक है, मान लेते हैं गंभीर बीमारी से ग्रसित है, परंतु वह अ, सावधानी नहीं रखता है और आपको भी उस गंभीर बीमारी की चपेट में ले लेता है। जब आपकी यात्रा कंप्लीट होती है, 7-8 दिन बाद आपको पता चलता है कि आप भी किसी बीमारी से ग्रसित हो गए हैं। तो इस दशा में क्या किया जाए?
खैर, आप बीमार तो हो ही गए हैं, आपको इलाज कराना ही है, परंतु इस प्रकार के कृत्य करने वाले व्यक्ति ने जो अपराध किया है वो किस श्रेणी में आता है, तो उसके बारे में बात करते हैं। ऐसा अपराध जो किसी और व्यक्ति को खतरनाक या गंभीर संक्रामक रोग जो है वो प्रदान कर देता है, दे देता है, तो ऐसे उपेक्षापूर्ण कार्य जिनसे खतरनाक संक्रामक रोग फैलना संभव हो, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा टू नाइन्टी, अ, टू सिक्सटी नाइन से लेकर टू सेवेंटी वन तक इसे दंडनीय करार दिया गया है और इसे एक अपराध की श्रेणी में भी रखा गया है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं पब्लिक न्यूसेंस की, क्योंकि अगर हम आगे की धाराओं को समझेंगे तो सबसे पहले समझना आवश्यक है पब्लिक न्यूसेंस क्या होता है। तो आईपीसी कहती है पब्लिक न्यूसेंस के बारे में, वह व्यक्ति लोक न्यूसेंस का दोषी है जो कोई ऐसा कार्य करता है या किसी ऐसी अवैध लोभ का दोषी है जिसे लोक या जनसाधारण को जो आसपास के रहते हों या आसपास की संपत्ति का अधिभोग रखते हों, कोई सामान्य क्षति, संकट या क्षोभ कारित करता हो, या जिसमें उन व्यक्तियों का जिन्हें किसी लोक अधिकार को उपयोग में लाने का मौका पड़े, क्षति, बाधा, संकट या क्षोभ कारित करना हो, अवश्य अम्भावी हो, तो कोई सामान्य न्यूसेंस इस आधार पर माफ़ी योग्य नहीं है कि उसने कुछ सुविधा या भलाई कारित करती हो। तो इस प्रकार से न्यूसेंस या उत्ताप, अ, जो है एक ऐसा काम हो जाता है जो किसी प्रकार की असुविधा, परेशानी या खतरे या क्षोभ द्वारा उत्पन्न होता है। ये क्षति पहुंचाने का काम है एक प्रकार से। तो, अ, जाहिर सी बात है न्यूसेंस जो है वो दो प्रकार का हो सकता है। अब न्यूसेंस दो प्रकार का कैसे हो सकता है, तो सामान्य रूप से बहुत सारी जो, अ, विद्वान लोग हैं न्यूसेंस को दो प्रकारों में बांट देते हैं। जैसे पहला बताते हैं कि लोक न्यूसेंस, जो, अ, जो हमारी आईपीसी के अंदर हमने इसको स्पष्ट किया गया है, पब्लिक न्यूसेंस, लोक न्यूसेंस, और एक बताते हैं प्राइवेट न्यूसेंस। ठीक है, तो अभी हम प्राइवेट की बात नहीं करेंगे क्योंकि प्राइवेट न्यूसेंस जो है अपराध नहीं है, और प्राइवेट न्यूसेंस अपराध नहीं है तो क्या है, तो आपको पता होगा प्राइवेट, अ, जो, अ, न्यूसेंस होता है, अ, ये एक प्रकार का टॉर्ट होता है, टॉर्ट या अपकृत्य होता है जो किसी, अ, व्यक्ति के पर्सनली होता है। इसमें, अ, पूरा, अ, समाज या पब्लिक सेक्टर जो है वो ज़्यादा, अ, हार्मफुल नहीं होता, किसी एक व्यक्ति को क्षति पहुंचती है। पर अगर किसी व्यक्ति के किसी कार्य से किसी एक सा व्यक्ति को क्षति न पहुंचे, ये पूरे समुदाय को क्षति पहुंचाने वाला कृत्य हो, तो वो लोक न्यूसेंस के उसमें आता है। ठीक है, ऐसा कार्य या कार्य का लोप जिसे जनसाधारण के स्वास्थ्य, सुरक्षा, सुविधा या नैतिक आचार आदि पर विपरीत या हानिकारक प्रभाव पड़ता हो, जिससे उन्हें बाधा या व्यवधान उत्पन्न होता हो, लोक अपदूषण कहलाएगा। ये बहुत ही स्पष्ट सी बात है। और लोक न्यूसेंस से कोई भी व्यक्ति विशेष या व्यक्ति विशिष्ट समुदाय जो दुष्प्रभावित नहीं होता हो, अपितु जनसाधारण या पास पड़ोस में रहने वाली जनता के किसी अंश को या ऐसे लोगों को जिन्हें सार्वजनिक अधिकार प्राप्त है, हानि पहुंचती हो, तो ऐसा काम करना आपका लोक न्यूसेंस के अंतर्गत आएगा। जैसे कि सार्वजनिक माप जो रास्ता हो और उसके चट्टानों को बारूद से अगर किसी ने उड़ा दिया, ठीक है, तो किसी प्रकार के आवासीय क्षेत्र में रात्रि के समय आ, किसी ने क्या करा, कोई मुद्रणालय, किसी ने कोई टंकन की टाइपिंग की कोई दुकान थी या कोई छापे की दुकान थी, उसने रात में चालू कर दी, या सार्वजनिक स्थानों पर पशुवध कर दिया, या फिर किसी रहवासी इलाके में जुआघर खोल दिया, वैश्यालय चला दिया, किसी प्रकार के कोई शराब का गैरकानूनी अहाता खोल दिया, तो ये लोक न्यूसेंस के बहुत अच्छे उदाहरण कहलाते हैं। अब बात करते हैं लोक न्यूसेंस के आगे आने वाली चीज़ों में कि अगर कोई लोक न्यूसेंस कुछ इस प्रकार से कर दे कि कोई संक्रामक रोग फैला दे, तब वो किस प्रकार से ट्रीट किया जाएगा। भारतीय दंड संहिता की धारा टू सिक्सटी नाइन की अगर हम बात करें तो इस धारा का जो मुख्य उद्देश्य ये है, लोगों को ऐसे कार्य करने से रोकना जिनके कारण संक्रामक रोगों के फैलने की संभावना रहती है, क्योंकि समाज में स्वास्थ्य सुरक्षा बनाए रखना प्रत्येक जो कल्याणकारी हमारा राज्य है उसका परम कर्तव्य होता है। तो जहाँ जैसे कोई व्यक्ति हैजे से पीड़ित कोई रोग है, अपने रोग के बारे में रेलवे अधिकारी को सूचना दिए बिना अगर रेल से यात्रा करता है और अगर वो किसी को <clears throat> जैसे कि अ नाम रख देते हैं, अ उसे रोग के विषय में जानते हुए भी उसका टिकट खरीदता है तथा उसके साथ यात्रा करता है, तो उस व्यक्ति को धारा 269 के अंतर्गत दोषी माना जाएगा तथा जिस व्यक्ति ने टिकट खरीदी थी उसे दुष्प्रेरण के लिए अपराधी माना जाएगा। धारा 269 के अंतर्गत अपराध जो है उसके कुछ एसेंशियल एलिमेंट्स हैं। तो अगर इन आवश्यक तत्वों की हम बात करें तो जैसे पहला पॉइंट अगर ये ले सकते हैं कि ऐसे मामलों में अंतर्निहित रोग जो है या जो भी बीमारी इस मामले में किसी अभियुक्त को हो तो वो जीवन के लिए घातक या संक्रामक होनी आवश्यक है। अगर सर्दी जुकाम बुखार है जो जीवन के लिए घातक या संक्रामक नहीं है तो वो बच सकता है। ये उसके बचाव का एक लूप होल भी यहाँ पे मिल जाता है कि जीवन के लिए घातक या संक्रामक बीमारी वाले लोग ही केवल इस धारा के तहत ट्रीट होंगे। दूसरी बात करते हैं, अभियुक्त द्वारा ऐसा कार्य या कार्य का लोप किया गया हो जिसे संक्रमण फैलना संभव था। अब जाहिर सी बात है कि कोई व्यक्ति रेल में टिकट लेके बैठा है, बस में टिकट लेके बैठा है, किसी सार्वजनिक जुलूस में जाकर शामिल हो रहा है, तो उसने पहली बार तो कोई ऐसा काम किया जिससे वो काम कर रहा है। दूसरी बात, उसको प्रॉपर अपनी सेफ्टी रखनी थी, उसने नहीं रखी है, तो उसने कार्य का लोप किया है। अगर वो कोई काम करता है या किसी काम को नहीं करता है जो उसको करना अपेक्षित था, तो वो व्यक्ति दोषी होगा। अगर वो युक्तियुक्त सावधानी बरते उसके बावजूद भी अगर कोई अप्रिय घटना घट जाए तो वह इससे बच सकता है। ठीक है, अगली बात करते हैं तीसरी, अभियुक्त का कार्य या कार्य लोप उपेक्षापूर्ण तथा विधि विरुद्ध हो। अब आपका जो अभियुक्त है उसने अगर कोई ऐसा काम कर दिया या किसी काम को नहीं किया जो उसे उपेक्षा थी, या उसने उसकी पूर्ण उपेक्षा ही कर मारी, तो या जो विधि विरुद्ध हो उसने ऐसा काम कर दिया, तो वो व्यक्ति दोषी हो जाएगा। अगर अभियुक्त ये जानता हो या अभियुक्त को इस बात का पूरा विश्वास हो कि उसका जो काम है या उसका जो कोई काम नहीं करने का तरीका है वो संक्रमण फैला सकता है या संक्रमण फैलने की संभावना है, तो भी उसने अगर वो काम किया है तो वो व्यक्ति दोषी होगा। अगर इन सभी बातों को देखें तो धारा 269 के अंतर्गत उपेक्षापूर्ण संक्रमण रोग फैलाना अपराध है, न कि सांसर्गिक रोग। अब यहाँ पर एक बात आती है, सांसर्गिक रोग क्या है? तो इस संदर्भ में हम देख सकते हैं कि संक्रामक रोग जिसको हम कहते हैं कि जो इन्फेक्शन के थ्रू फैल जाने वाली डिजीज़ है, तथा सांसर्गिक रोग जिसको हम कहते हैं कंटिन्यूअस डिजीज़, इसका मतलब होता है कि आ, किसी से टच हो जाना। अगर इसको डिटेल में हम समझें तो संक्रमण रोगों के जो कीटाणु होते हैं वो वायुमंडल के माध्यम से अन्य लोगों में या यह रोग जो होता है वो फैल जाता है। ठीक है, और रोग के लिए किसी व्यक्ति का रोगी व्यक्ति से डायरेक्ट संपर्क होना आवश्यक नहीं है। जैसे कि अभी हम बात करें बहुत सारे जो नए नए वायरस आ रहे हैं, जैसे हैजा हो गया, पुराना प्लेग हो गया, अभी कोविड नाइन्टीन हो गया, ये इस प्रकार से फैल जाने वाली चीज़ें हैं। परंतु सांसर्गिक रोग इस प्रकार के रोग होते हैं कि ये डायरेक्टली हवा के थ्रू नहीं फैलते, ये तब फैलते हैं जब कोई व्यक्ति किसी रोगी के संपर्क में आता है या ससर्ग में आता है, जैसे संसर्ग जैसे कि टच में, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए देख लेते हैं, बहुत सारे ऐसे बीमारियां हैं जो स्किन डिजीज़ होती हैं, किसी को स्किन पे कोई खुजली हो रही थी और वो किसी खुजली वाले से टकरा जाए, देन उसको खुजली होगी और सबको नहीं फैलेगी, जो टकराएगा उसी को होगी। देन इसके अलावा सिफिलिस करके एक रोग होता है या अन्य प्रकार के जो गुप्त रोग होते हैं वो सभी इसमें आ जाते हैं। तो इसका तात्पर्य यही निकलता है कि सांसर्गिक रोग से जो पीड़ित रोगी है, ठीक है, और ये प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं आएगा जब तक, सॉरी, ये जब तक आप उसके प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं आओगे तब तक नहीं फैलेगा, ठीक है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए जो धारा 269 है ये केवल संक्रामक रोगों के लिए ही प्रावधान करती है। अब इसे जो कंटीजियस डिजीज़ हैं, जिसको अपन कहते हैं सांसर्गिक रोग। सांसर्गिक रोग जो है, जैसे मान लेते हैं किसी वैश्या को किसी प्रकार का कोई गुप्त रोग था, उसने अपने ग्राहक से इस प्रकार की बात को छुपाया, उसे संभोग करने दिया और इस कारण उस व्यक्ति को सांसर्गिक रोग हो गया। अब ये जो है इस प्रकार का अपराध धारा 269 के अंतर्गत नहीं आएगा और वह जो वेश्या है वो इसके तहत दंडनीय नहीं होगी। अब अगर इस धारा को डिटेल में पढ़ें तो धारा ये कहती है टू सिक्सटी नाइन, मैं इसको शब्दशः पढ़ के सुनाता हूँ आपको। उपेक्षापूर्ण कार्य करने जिससे जीवन के लिए संकटपूर्ण रोगों का संक्रमण फैलना संभव हो, जो कोई विधि विरुद्ध रूप से या उपेक्षा से कोई कार्य करेगा जिससे कि और उससे वह जनता या विश्वास करने का कारण रखता हो कि जीवन के लिए संकटपूर्ण किसी रोग का संक्रमण फैलना संभव है, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि छः मास तक की हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। तो धारा 269 इस प्रकार के संक्रमण फैलाने वाले अपराध को दंडनीय अपराध बनाती है। यह छः महीने तक की सज़ा और जुर्माने की बात भी करती है। तो इस प्रकार से अगर कोई पब्लिक प्लेस में खांसता है, छींकता है या किसी प्रकार का कोई संक्रामक घातक बीमारी जो जान ले ले, जैसे कोविड नाइन्टीन, अगर वो फैलाने को संक्रमित करता है तो वह एक प्रकार से दंडनीय अपराध करता है। इसीलिए राज्य अगर किसी कोविड नाइन्टीन से पीड़ित व्यक्ति को अभिरक्षा में रखती है, अभिरक्षा मतलब मेडिकल वाली अभिरक्षा में रखती है, अगर उसको मेडिकल सर्विलेंस में रखती है तो जाहिर सी बात है वो उसी की भी रक्षा कर रहे हैं और साथ में पब्लिक के अन्य लोगों की भी। तो इस प्रकार से ये जो धारा है यह अ, किसी भी प्रकार के संक्रामक रोग को फैलाने के लिए क्या करती है, दंडनीय अपराध बनाती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा कि भारतीय दंड संहिता की धारा 269 आखिर किस प्रकार से किसी रोग को, संक्रामक रोग को जो फैलाने वाला व्यक्ति है उसको कितना अंकुश लगाती है। ये बहुत ही रिलेवेंट धारा है आज की तारीख में और उम्मीद है कि आपको ये नॉलेज समझ में आया होगा। Thank you. जुड़े रहिए मेरे साथ, सुनते रहिए सूर्यवंशी एकेडमी का यूट्यूब चैनल। Thank you.